Good morning students, Shri Bhagwandas Todi college की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं एक इम्पोर्टेंट एनिमल की जो बहुत ही बेनिफिशियल है और अप्लाइड जूलॉजी के अंदर हम उसे पढ़ते हैं, जिसका नाम है Bombyx Mori. ठीक है, भगवान Bombyx Mori क्या चीज़ है? Bombyx Mori जो है रेशम का कीड़ा जिसे हम कहते हैं, तो रेशम इसी से प्राप्त होता है। एक्चुअली ये क्या है, आ, एक प्रकार का आर्थ्रोपोडा का मेंबर है। आर्थ्रोपोडा इसका संघ है और इंसेक्टा का ये सदस्य है। तो जैसे तितली हमें दिखाई देती है, सेम तितली की तरह दिखाई देने वाला है, जो अधिकतर शहतूत पे पाया जाता है। ठीक है, तो इसकी Bombyx Mori के बारे में आज अपन डिस्कस करने वाले हैं, जो कि एक बहुत ही बेनिफिशियल एनिमल है और इसका रेशम बनाने में, रेशम निर्माण के अंदर उपयोग किया जाता है। और रेशम की जो इंडस्ट्री है, रेशम निर्माण की, सिल्क बनाने की जो इंडस्ट्री है, तो उसको अपन इस तरह से कल्चर करा करके सिल्क प्राप्त करने को क्या कहते हैं, इन एनिमल्स का कल्चर करा के उसको अपन कहते हैं सेरीकल्चर। तो सेरीकल्चर एक ब्रांच है जूलॉजी की, जिसमें पर्टिकुलर Bombyx Mori का कल्चर करा करके उससे रेशम प्राप्त किया जाता है। ठीक है ना, तो अब हमें आज देखना है कि इस एनिमल की जब अपन स्टडी कर रहे हैं स्पेसिमेन के थ्रू, यानी कि प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जब अपन इसकी स्टडी करते हैं तो हम इसका क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, फिर इसके जो इंपॉर्टेंट फीचर्स है वो पढ़ते हैं, प्लस इसका हैबिट हैबिटेट पढ़ते हैं, उसके बारे में अपन अब डिस्कस करते हैं। ठीक है ना, तो Bombyx Mori, जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया कि ये आर्थ्रोपोडा का मेंबर है। इंसेक्टा जैसे मक्खी मच्छर हमें दिखाई देते हैं, सॉरी तितली दिखाई देती है, तितली की तरह हमें दिखाई देने वाला जंतु है, तो इंसेक्टा क्लास का मेंबर है। तो सबसे पहले अपन स्टडी करेंगे क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन क्या है, देखिए इसका फाइलम। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन से संघ के अंदर आता है। जैसा अभी अभी मैंने आपको बताया, इसका फाइलम क्या है, आर्थ्रोपोडा है और क्लास इसकी इंसेक्टा है। ठीक है, फाइलम क्या है, आर्थ्रोपोडा। तो आर्थ्रोपोडा क्यों है ये, आर्थ्रोपोडा में क्यों रखा गया है इसको, क्या क्या कैरेक्टर हैं आर्थ्रोपोडा के इसमें? जॉइंटेड अपेंडेजेस, संधि युक्त उपांग, ये सबसे बड़ा गुण है। जॉइंटेड अपेंडेजेस यानी कि संधि युक्त उपांग, सारे जो बॉडी के पार्ट्स होते हैं, उपांग होते हैं संधि के, अपेंडेजेस होते हैं, उनमें क्या पाए जाते हैं, जॉइंट्स पाए जाते हैं, जोड़ पाए जाते हैं। और जोड़ पाए जाने की वजह से हम इसको आर्थ्रोपोडा में रखते हैं। आर्थ्रोस का मतलब होता है जॉइंटेड, पोडा का मतलब होता है लेग्स। तो जॉइंटेड लेग्स या जॉइंटेड अपेंडेजेस जिस भी संघ के अंदर पाए जाते हैं जंतुओं के, उनको अपन आर्थ्रोपोडा नाम से जानते हैं।
और क्या मेन कैरेक्टर होता है? बाह्य कंकाल पाया जाता है, एक्सोस्केलेटन पाया जाता है, जो कि किसका बना होता है? काइटिन का बना होता है। तो क्या कह सकते हैं हम? काइटिन एक्सोस्केलेटन पाया जाता है शरीर के बाहर। तो ये हो गया फाइलम आर्थ्रोपोडा का कैरेक्टर। दूसरा फाइलम के बाद इसकी क्लास क्या है? इंसेक्टा। कौन सी क्लास है? इंसेक्टा। इंसेक्टा क्लास जो होती है आर्थ्रोपोडा की, उसका मुख्य गुण क्या होता है? शरीर जो होता है तीन खंडों के अंदर बटा होता है। कैसे बटा होता है तीन खंडों में? देखिए इस तरीके से ये आप देख रहे हैं, जिसको हम कह सकते हैं ये इसका हेड है, और ये इस प्रकार से ये जंतु का देखिए जो जंतु की जब हम बात करते हैं तो इसका एक हेड और ये थोरेक्स रीजन जो हम देख रहे हैं, ठीक है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमन रीजन हम देखते हैं तो कुछ इस तरह का हमें दिखाई देता है इसमें। देखिए ये कौन सा रीजन हो गया इसका, यहाँ पे इसका दिखाई दे रहा है, मैं इस तरीके से हेड दिखाई दे रहा है, और ये जो इसका हेड दिखता है हमें, इसमें हम देख सकते हैं कि देखिए अपन बात कर रहे हैं किस तरीके से जब कोई जंतु हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में बटा होता है तो कैसा दिखाई देगा। शरीर सिर, धड़ और उदर में बटा होता है। तो ये अपन इसका मान सकते हैं कि ये देखिए हेड है, अगर अपन इसको बनाएं तो इस तरीके से ज़्यादा इसमें डेवलप नहीं होता, डेवलप कंडीशन के अंदर नहीं पाया जाता, इस तरीके से इसमें ये मान सकते हैं हम इसका। तो ये मान सकते हैं अपन इसका हेड, ये वाला रीजन अपन इसका मान सकते हैं। ये कौन सा रीजन है? थोरेक्स रीजन है। कौन सा रीजन है ये? थोरेक्स। और बाद में जो इसका रीजन हमें दिखाई दे रहा है ये सारा का सारा, ये क्या है इसका? एब्डोमन। ये इसका इस तरीके से हमें देखिए बाद में यहाँ ये इसके जो निकले हुए हैं ये टेंटिकल इस प्रकार से हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये, अ, जो आप देख रहे हैं इस तरीके से हमें जो इसका है हेड, थोरेक्स और ये जो एंटीना वाला रीजन दिखाई दे रहा है, साथ में इस प्रकार से यहाँ पे थोरेक्स रीजन से जो है पंख निकलते हैं। ठीक है, इस तरीके से जो है हम कह सकते हैं, ये देखिए इस प्रकार से ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये क्या कहलाएंगे, ये इसके विंग्स कहलाएंगे। तो बॉडी हम देख सकते हैं हेड में डिवाइडेड है और ये वाला पार्ट अपना क्या कहला रहा है, थोरेक्स, और ये वाला भाग हमारा कहला रहा है एब्डोमन। ठीक है, और ये जो आपको दिख रहे हैं ये क्या दिखाई दे रहे हैं, विंग्स दिखाई दे रहे हैं। कुछ इस प्रकार का ये Bombyx Mori जो एनिमल है हमें दिखाई देता है। ठीक है, हेड, थोरेक्स और एंटीना हमें नजर आ ही रहा है इसमें। तो इसमें अब उन्होंने क्या देखा कि इस तरीके के देखिए यहाँ इस तरीके से हम इसको ऐसे कर सकते हैं, इस तरह का कुछ स्केली टाइप इसके दिखाई देते हैं। इस प्रकार का हमें एनिमल जो है ये दिखाई देता है, Bombyx Mori, ये इसका थोरेक्स पार्ट है। ये हमें जो इसमें इस प्रकार से ये जो विंग्स दिखाई दे रहे हैं, विंग्स क्या है ये, विंग्स, और ये क्या है, एंटीना।
अब हमने देखिए ये एक आउटलाइन बनाई है, ये एनिमल हमें इस प्रकार का जो दिखाई दे रहा है, Bombyx Mori जिसको अपन बोल रहे हैं। ये जो Bombyx Mori है, ये Bombyx Mori को, अब अपन इसके जो क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं और अपन इसके कमेंट करेंगे इसके ऊपर इस तरीके से। ये इसके विंग्स हैं, देखिए इस तरीके से विंग्स जो हमें दिखाई दे रहे हैं। एक आउटलाइन डायग्राम अपनों ने बनाया है इसका। अब इसमें जो है ये Bombyx Mori का डायग्राम है, इस तरह का कुछ हमें एडल्ट जंतु जो है देखने को मिलता है। एडल्ट वयस्क प्राणी हमें इस तरह का देखने को मिलेगा, जो हमें पता चल रहा है कि उसका शरीर इंसेक्टा में क्यों रखा है इसको, क्योंकि इसका शरीर जो होता है सिर, धड़ और एब्डोमेन के अंदर क्या होता है, बटा होता है। साथ में इसमें ये विंग्स जो निकल रहे हैं कहाँ से निकल रहे हैं, थोरेक्स वाले भाग से विंग्स निकलते हैं हमेशा, और पैर भी यहीं से निकलते हैं, तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं अधिकतर इंसेक्टा के जंतुओं में। तो इंसेक्टा का कैरेक्टर क्या है, थ्री पेयर ऑफ लेग्स, तीन जोड़ी पैरों का पाया जाना, ये उनका इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होता है। और शरीर जो होता है हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में बटा होता है। Body divided into head, thorax and abdomen, ठीक है, तीन भागों के अंदर इनका शरीर बटा हुआ होता है। अब क्लास के बाद ऑर्डर की बात करें तो कौन से ऑर्डर के अंदर ये आता है, कौन से ऑर्डर के अंदर इसको रखा गया है, इसको ऑर्डर में रखा गया है लेपिडोप्टेरा। लेपिडोप्टेरा का मतलब है कि इनके जो माउथ पार्ट होते हैं वो सकिंग टाइप होते हैं, चूसने लायक होते हैं, ठीक है। लेपिडोप्टेरा, लेपिडोप्टेरा का मतलब हो गया mouth parts sucking type, sucking type बोल सकते हो, पर्सिंग टाइप बोल सकते हो, मतलब ये जैसे फूल उसके अंदर जो है चूसने योग्य इसके कैसे होते हैं, माउथ पार्ट होते हैं लेपिडोप्टेरा। दूसरा इसका एक कैरेक्टर और हम ले सकते हैं कि जो इनके जो ये पंख होते हैं, पंख कैसे होते हैं, बड़े आकार के होते हैं और पतले होते हैं और उनमें स्केल्स नजर आते हैं हमें पंखों के अंदर। तो हम क्या कह सकते हैं कि wings large thin and scaly. क्या हो सकता है और? Wings are large, thin and scaly. शल्क जो है, स्केल्स दिखाई देते हैं हमें इनके विंग्स पर, और दूसरा बड़े आकार के और एकदम पतले पतले पंख इनमें पाए जाते हैं। तो ये अपनों ने इसका ऑर्डर देखा, लेपिडोप्टेरा, क्लास इसकी इंसेक्टा और फाइलम इसका आर्थ्रोपोडा। और जीनस क्या है? जीनस क्या है इसमें? Bombyx mori. जीनस क्या है? Bombyx mori. तो इस प्रकार से इसका क्लासिफिकेशन अपना पूरा होता है। अब अपन इसके कमेंट्स की बात करते हैं। कमेंट्स की बात करते हैं, इस पे कमेंट करते हैं। डायग्राम हमने बनाया है इसका, जिसमें हमें दिखाई दे रहा है कि जंतु कैसा दिखाई देगा। फिर इसको जो क्लासीफाई किया गया है, क्यों किया गया है, किस तरह से किया गया है, किस में क्यों रखा गया है, वो अपनों ने कारण सहित इसके बारे में एक्सप्लेन किया कि क्यों इस संघ में रखा जाता है, क्यों इस क्लास में रखा जाता है और क्यों इस ऑर्डर के अंदर इसको रखा जाता है। तो इस तरह से हम अब इसका देख लेते हैं। अब देखिए इसमें हम बात करते हैं, कमेंट करते हैं, इसको सामान्यतः सिल्क वर्म के नाम से जाना जाता है। कमेंट्स करते हैं अपन इस पे, सामान्यतः अपन क्या कहते हैं इसको, किस नाम से जाना जाता है? सिल्क वर्म के नाम से जाना जाता है। समझ गए? रेशम का कीड़ा, रेशम कीट के नाम से इसको हम Bombyx Mori को जाना जाता है। तो Bombyx Mori में ये बात तो मैंने आपको शुरू में बताई दी कि रेशम कीट के नाम से जाना जाता है। और इसका जो एडल्ट होता है वो कैसा होता है? क्रीम कलर का या वाइट कलर का हो सकता है। एडल्ट क्रीमी और वाइट इन कलर, रंग में कैसा हो सकता है? क्रीम कलर का हो सकता है या सफेद रंग का ये हो सकता है, ठीक है। और इसके एडल्ट का जीवन कितने, तीन से चार दिन का होता है, ठीक है।
Adult survive on, adult survive only three to four days, तीन से चार दिन का इसका जीवन काल होता है एडल्ट का, वयस्क की जिसकी हम Bombyx Mori की बात कर रहे हैं, ठीक है। और बॉडी इसकी तीन भागों में बटी होती है। और क्या पाया जाता है इसमें? एंटीना पाया जाता है, hairy antenna. Body divided into head, thorax and abdomen में शरीर इसका बटा होता है, ठीक है। देख ही रहे हैं हम, सिर, धड़ और एब्डोमन के अंदर इसका शरीर बटा होता है। Bombyx Mori के वयस्क की बात चल रही है, तो वयस्क कैसा होगा इसका, क्या इसके कैरेक्टर होंगे, ये हम बता रहे हैं। अब इसमें और क्या नजर आ रहा है आपको, ये देखिए हेड के ऊपर हेरी एंटीना पाया जाता है एक जोड़ी, तो हम कह सकते हैं one pair hairy antenna present on the head, सिर पर एक जोड़ी एंटीना इसमें पाया जाता है। चलिए ये हमें दिखाई दे रहा है। और क्या कमेंट कर सकते हैं अपन Bombyx Mori के बारे में, क्या बात कर सकते हैं? और इसमें अपन क्या कर सकते हैं कि जब ये रेस्टिंग स्टेज में होता है तब इसके पंख कैसे होते हैं, हॉरिजेंटल होते हैं और पंखों पर स्केल्स पाए जाते हैं। Scales are present on wings. और पंख कैसे होते हैं, बड़े होते हैं और पतले होते हैं, ठीक है ना। स्केल्स पाए जाते हैं पंखों के ऊपर। In resting stage, in resting stage wings are horizontal. ऐसे फैलाना क्या कहते हैं, क्षैतिज रूप से पंख ऐसे फैले रहते हैं, जब ऐसे कर लेता है ये, ठीक है, हॉरिजेंटल रूप से उसको फैला लेता है जब ये रेस्टिंग स्टेज में होते हैं, विश्राम अवस्था में। तो ये भी इसकी एक विशेषता है। और पंख एकदम पतले होते हैं और स्केल्स नजर आते हैं, शल्क नजर आते हैं, तो ये भी इसमें एक कैरेक्टर है। अब इसके अलावा हम बात कर सकते हैं कि इसका डेवलपमेंट कैसा होता है, इनडायरेक्ट होता है। और इसका लार्वा जो होता है वो क्या कहलाता है, कैटरपिलर कहलाता है। क्या कहलाता है, ये तो एडल्ट हम बात कर रहे हैं। अब अगर हम इसके डेवलपमेंट की बात करें इस इंसेक्ट के, तो हम कह सकते हैं development इनडायरेक्ट डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, अप्रत्यक्ष। लार्वा नॉन एज कैटरपिलर, ठीक है, इसके लार्वा को क्या कहा जाता है, कैटरपिलर कहा जाता है। और वही लार्वा जो क्या करता है, अपने चारों तरफ रेशम कीट का या सॉरी रेशम का क्या करता है, फॉर्मेशन करता है। अपने चारों अपने लपेटता जाता है, रेशम बनाता जाता है और अपने चारों तरफ से अपने आप को क्या कर लेता है, कवर्ड कर लेता है। और एक पर्टिकुलर एंगल बना बना करके धागे को इस प्रकार से ये अपनी बॉडी से सीक्रेट कर करके लपेटता रहता है। और फिर बाद में किस में कन्वर्ट हो जाता है, कोकून में कन्वर्ट हो जाता है। तब अपन उसको कहते हैं कोकून। और ये क्या करते हैं, जो कल्चर करवाते हैं, ये उन कोकून को इकट्ठा करते हैं और उसको फिर गर्म पानी में डाल देते हैं, जिसकी वजह से जो भ्रूण होता है वो मर जाता है और उसके ऊपर का जो धागा होता है उसको ये उतार लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं। फिर उसको और, अ, केमिकल्स की सहायता से एक अच्छा रेशम प्राप्त कर लिया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि इस प्राणी में ये वयस्क की अपनों ने बात की Bombyx Mori की, जो पर्टिकुलर कहाँ पाया जाता है, शहतूत की पत्तियों पर पाया जाता है, शहतूत में मिलता है, शहतूत के पौधे में एडल्ट इसका। और जो इसका लार्वा होता है जिसको हम कैटरपिलर कहते हैं, वो, अ, इसी पे शहतूत पे क्यों रहता है इसको, क्योंकि ये उसकी जो इसका लार्वा होता है वो इसकी पत्तियां खाता है शहतूत की, और दूसरे पेड़ों पे ये कम सर्वाइव कर पाता है। और शहतूत की पत्तियां जो हैं वही ये इसका लार्वा खाता है और उनको खा करके फीडिंग करके वो ये कार्य करता है सिक्रेशन का बनाने का। और एडल्ट जो होता है ये भोजन नहीं करता है, ध्यान रखना कि फीडिंग करने का काम कौन करता है, केवल लार्वा करता है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं क्या, या हम लिख सकते हैं कि लार्वा जो है वो किसकी खा-, पत्तियां खाता है, शहतूत की पत्तियां खाता है और अपने चारों तरफ कोकून का सिक्रेशन करता है। लार्वा कन्वर्ट इनटू कोकून, ठीक है, by feeding leaves of Morus alba, शहतूत की पत्तियों जो है उनको खा करके ये फीडिंग करके कोकून में कन्वर्ट हो जाता है। And silk collected from cocoon, ठीक है, फिर सिल्क का या रेशम का जो निर्माण होता है या रेशम जो प्राप्त किया जाता है, जैसा मैंने कहा कोकून से प्राप्त होता है। यानी कि सबसे पहले जो ये वयस्क था, इस वयस्क के अंडे से क्या बना, लार्वा बना, उसको हमने बोला कैटरपिलर। अब ये जो कैटरपिलर होता है एक विशेष प्रकार की गति करता है, इसका अपने हेड को इस तरह से एंगल से घुमाता जाता है और अपनी बॉडी से, अ, जो रेशम का धागा जो है उसको सीक्रेट करता है और उस धागे को अपने चारों तरफ लपेटता जाता है, अपने हेड से और अपनी बॉडी के पार्ट से इस तरह से घुमाते घुमाते अपने चारों तरफ लपेट लेता है। लपेट करके फिर जो अवस्था बनती है उसको कहते हैं हम कोकून।
अब कोकून से ही हमें धागा प्राप्त करना होता है, तो कोकून को ये लोग क्या करते हैं, कल्चर करवाने वाले उसको गर्म पानी में डाल देते हैं और गर्म पानी में एक पर्टिकुलर टेम्परेचर होता है, उस टेम्परेचर पर उनको कोकून को रखा जाता है, जिससे अंदर का भ्रूण उसका मर जाता है और भ्रूण मरने के बाद उसके ऊपर के धागे को सेपरेट कर लिया जाता है, अच्छी तरह से सेपरेट कर लिया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि silk collected from cocoon, cocoon के द्वारा ही सिल्क का क्या होता है, निर्माण वो प्राप्त किया जाता है उसको। तो ये रेशम इंडस्ट्री का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एनिमल है, यानी कि हम जो रेशम प्राप्त करते हैं, रेशम के कपड़े या रेशम की जो भी चीज़ यूज़ की जाती है, वो सारा का सारा रेशम प्राप्त किया जाता है पर्टिकुलर इस Bombyx Mori नामक जंतु से। इसलिए ये बहुत ही बेनिफिशियल इंसेक्ट है, इसके बारे में पढ़ना बेहद ज़रूरी है। और सेरिकल्चर जो इंडस्ट्री है, रेशम का कीट का पालन करके रेशम प्राप्त करना, वो क्या कहलाता है, सेरिकल्चर, एक ब्रांच है जूलॉजी की, और उसमें सेरिकल्चर इंडस्ट्री के अंदर इस रेशम को कल्चर जो है प्राप्त किया जाता है, बनाया जाता है इस इंसेक्ट की मदद से। तो ये बहुत ही बेनिफिशियल इंसेक्ट है, इसके बारे में हमने आज के लेक्चर में पढ़ा। Thank you.